हालो फ्रेंड वेलकम तो मैं नी वीडियो और आप देखें इंफोर्मेशन भाई बीशेक और मैं हूँ आपका इंफोर्मेशन एक्सपर्ट हम आपके लिए लाते हैं नर्सिंग से जुड़ी से भी तुरकी इंफोर्मेशन सिबसे पहले तो अगर आप हमाई चैनल पर नहीं हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए फ्लीज प्रेस्टी बन पर नोटिफिकेशन से जुड़ी पीडिएफ देते हैं अपने टेलीगाम चैनल अगर वो अपने भी तक जोइन नहीं किया है तो उसका लिंक में डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइट करा दूँगा आप हाँ से जाकर जोई कर सकते हैं यह जो विकेंसी है वो बिल्डा इंसिट्यूट अफ टेक्नोलोजी एंड साइंसिस पिलानी हैदरवाद केंपस की तरफ से रहने वाली है रेक्रूट्मेंट नोटिफिकेशन फॉर नॉन टीचिंग स्टाफ एंड बिट्स प्लानी हैद हैदरवाद केंपस वेरिस पोस्ट है चली चलते हैं और देख लिए थे स्टाफ नर्स के लिए से विक्या पाउच्टी दी हुए सीरी नमबर पास पर जूने नर्स ग्रेट सेकंड की इसमें पोस्ट रहने वाली है जो की मेल की रहेंगी पर मन्त रहने वाली है बेशची नर्सिंग पोस-बेशची नर्सिंग एंजल डेट सेट नर्सिंग कांसल के साथ आप राइस टार स्ट होना चाहिए आप को बेशची नर्सिंग इनल पोस-बेशची नर्सिंग आप को 3 years देट में 40 years, दे रखी है, आगे की कुछ information हम देख लेते हैं, knowledge होने चाहिए, English writing and spoken की, और आपको अच्छे से computer को operate करना आना चाहिए, आपको knowledge होने चाहिए, MS Office and relevant program application of the role, तो इस में आपको computer की basically अच्छी knowledge होने चाहिए, और MS Word, MS Office आपको अच्छे से आपको use करना आपको आना चाहिए, आप procedure for application हम लोग अब चेक आउट कर लेते हैं, इस में internal and external both candidates इस में apply कर सकते हैं, यानि जो bits में अभी already working हैं, अगर वो इस में apply करना चाहते हैं, तो वो भी apply कर सकते हैं, internal candidates आपको apply करने के लिए एक application form with a letter justifying their suitability and position, आपकी जो position को justify करें, इस तरह का एक letter आपको लेख कर और forward करना होगा, अपने HR manager को आपको वही पर जाकर उसको report करना होगा, तो आप वहाँ जाकर अपने form को basically जो application है, जो आप hand return जो होगी, या आप print भी करा सकते हैं, तो आप जो ना उस application को आप जाकर submit कर सकते हैं, HR manager के पास जाके, और जो external candidate हैं, उनको एक application लिखनी होगी, और उस पे अपने बारे में सब कुछ आपको लिखना होगा, और directly send कर देना होगा, HR at the rate, hyderabad.bits-pilani.ac.in, with detail of position apply, जिस position के लिए आप apply कर रहे हैं, वो आपको subject line में लिखनी होगी, और send कर देना होगा, इनके mail address पर, and application submission की जो last date है to the HR manager, वो रहेगी 28th of July 2023, यानि 20 July 2023 को आपको अपना application submit करनी होगी to the HR manager, इस vacancy के लिए आप अभी से preparation में लग जाएं, में इस दरफ से आपको all the best and best of luck, apply करने से पहले, आप इनकी terms and condition अच्छे से रही करीजेगा, अगर आपको ये information अच्छे लगी हो तो please वीडियो को like कीजेगा, share कीजेगा, और हमारे साथ connect रहने के लिए चैनल को subscribe जरूर कीजेगा, धन्यवाद,